Hello friends, you all are welcome at Vector Educators. मैं आपकी इंग्लिश एजुकेटर स्वाति राठौर स्वागत करती हूँ आप सभी का, आप सभी के अपने ऑनलाइन platform VECTOR EDUCATORS पर। और आज इस वीडियो में हम लोग एरर डिटेक्शन का पार्ट 11 करेंगे। इससे आगे के सभी वीडियोस हमारे चैनल पे अवेलेबल हैं। I hope आप सभी ने वो सारे ही वीडियोस देख लिए होंगे और अगर स्टिल उनमें से कोई वीडियो देखना बाकी रह गया है तो उसे आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके इजीली देख सकते हैं। So now without wasting much time हम अपना आज का ये वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं और चलते हैं पहले एरर के क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है every soldier and every sailor was in their place. अब देखिए इस सेंटेंस में मैं एरर बताऊं आपको, उससे पहले मैं आपको एक रूल बताना चाहती हूँ। जब भी आपको एक सेंटेंस में दो या दो से ज़्यादा नाउन दिख जाए, है ना, एक नाउन ये नाउन वन और ये है नाउन टू, जब आपको दो या दो से ज़्यादा नाउन दिख जाए सेंटेंस में और वो दोनों ही नाउन एक दूसरे से जुड़ी हो एंड कंजंक्शन के थ्रू, और अगर दोनों ही नाउन के आगे ईच या फिर एवरी ये वर्ड आते हों, उस टाइम पे उस सेंटेंस में जो भी आगे प्रोनाउन आएगा या एडजेक्टिव आएगा या वर्ब आएगी, ये सभी सिंगुलर फॉर्म में होंगे। मैं वापस से आपको एक बार ये रूल रिपीट करके बता देती हूँ। जब भी हमको सेंटेंस में दो या दो से ज़्यादा नाउन दिखे हैं और वो नाउन एक दूसरे से एंड कंजंक्शन के थ्रू जुड़े हुए हों और प्रत्येक नाउन के आगे ईच या एवरी जैसा वर्ड हमें दिखे, तो उस सेंटेंस में जो भी प्रोनाउन होगा, जो भी एडजेक्टिव होगा या कोई भी वर्ब होगा, वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होना चाहिए। ये हमारा रूल कहता है। अब इस रूल को हम सेंटेंस में अप्लाई करके देखते हैं। सेंटेंस पे आते हैं। यहाँ लिखा है every soldier and every sailor. अब यहाँ पे देखिए एक नाउन हो गया ये सोल्जर और दूसरा नाउन हो गया सेलर, दो नाउन हो गए हमारे, और ये दोनों नाउन एंड कंजंक्शन से जुड़े होने चाहिए, तो यहाँ पे हमें एंड कंजंक्शन भी दिख रहा है और दोनों ही नाउन के आगे ईच या फिर एवरी वर्ड भी होना चाहिए। तो देखिए पहले नाउन के आगे भी एवरी है और दूसरे नाउन के आगे भी एवरी है, मतलब ये रूल एकदम इस पे अप्लाई हो रहा है। अभी तक की तो सारी कंडीशंस यहाँ पे अप्लाई हो रही हैं। तो जब भी ऐसा कुछ हो तो ऐसे सेंटेंस में प्रोनाउन, एडजेक्टिव या वर्ब जो भी आएगा वो हमेशा सिंगुलर होगा। आगे बढ़ते हैं, देखिए यहाँ पे ये जो वर्ब है वो तो सिंगुलर है वॉज, लेकिन आगे जो ये प्रोनाउन आया है ये प्लूरल हो गया, क्योंकि देर लिखा है और देर जो है ये प्लूरल प्रोनाउन होता है, इसलिए एरर है पार्ट सी में। यहाँ पे देर नहीं आना चाहिए, यहाँ पे देर की जगह आना चाहिए हिज, क्योंकि ये जो हिज है ये हिज हमारा सिंगुलर प्रोनाउन है। होप आपको ये रूल क्लियर होगा और कैसे हमने एरर को डिटेक्ट करके इसको करेक्ट किया ये चीज़ भी क्लियर होगी। आगे बढ़ते हैं।
अगला क्वेश्चन है many a soldier has met their death in the battlefield. अब देखिए यहाँ पे मैं आपको एक रूल बताऊं, जब भी आपको सेंटेंस में कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिख जाए मैनी और मैनी के बाद ए या फिर एन आर्टिकल और उसके आगे आपको दिख जाए कोई भी सिंगुलर नाउन, जब भी आपको ऐसा स्ट्रक्चर दिखेगा सेंटेंस में और ये जो स्ट्रक्चर है ये एज अ सब्जेक्ट एक्ट करेगा सेंटेंस के अंदर, तो ऐसे सेंटेंस में आगे जो भी प्रोनाउन या एडजेक्टिव आएगा वो हमेशा सिंगुलर होगा। अब इस रूल को हम अप्लाई करते हैं। हमें दिख रहा है यहाँ पे ये जो मैनी दिया है मैनी, उसके बाद आर्टिकल ए या फिर एन होना चाहिए। यहाँ पे हमें आर्टिकल ए दिख रहा है और उसके आगे होना चाहिए सिंगुलर नाउन। यहाँ पे ये जो सोल्जर है ये सिंगुलर नाउन है। कंडीशन हमारी सेटिस्फाई हो रही है यहाँ तक। अब हमें चेक करना है कि आगे आने वाला प्रोनाउन या फिर एडजेक्टिव सिंगुलर है या नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो आगे प्रोनाउन है देर, ये प्लूरल है, लेकिन रूल के अकॉर्डिंग इसे सिंगुलर होना चाहिए था, इसीलिए एरर हो जाएगा पार्ट बी में। यहाँ पे देर प्रोनाउन नहीं आएगा, यहाँ पे आना चाहिए देर की जगह हिज, क्योंकि हिज जो है ये हमारा सिंगुलर प्रोनाउन है, इसलिए एरर हो जाएगा पार्ट बी में। होप आपको ये रूल क्लियर होगा और इस क्वेश्चन में क्या एरर है ये चीज़ भी क्लियर होगी, करेक्ट कैसे करना है ये चीज़ भी क्लियर होगी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है he ran as fastest as he could. अब यहाँ पे देखिए एक रूल देखिए, जब भी आपको सेंटेंस में कुछ ऐसा स्ट्रक्चर दिख जाए एज फिर आगे एक और एज और सो और फिर आगे एज, तो जब भी एज डैश एज और सो डैश एज ऐसा अगर स्ट्रक्चर दिख जाए तो ये जो बीच वाली जगह है इसमें हमेशा जो एडजेक्टिव या एडवर्ब आएगा वो पॉजिटिव डिग्री में होगा, पॉजिटिव डिग्री में। इस चीज़ को ध्यान से देखें, जब भी ऐसा कुछ स्ट्रक्चर दिखेगा एज डैश एज या फिर सो डैश एज, तो ये डैश को जब फिल करना होगा तो हम हमेशा इसे पॉजिटिव डिग्री से फिल करेंगे, कभी भी यहाँ पे कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री नहीं लगाएंगे। अब इस रूल को सेंटेंस में अप्लाई करते हैं। He ran as fast as, यहाँ पे हमें एज और एज दिख रहा है, मतलब ये रूल लग जाएगा यहाँ पे। और फिर मैंने आपको कहा कि इसको जो ये फिल इन द ब्लैंक दिया है इसको जब भी फिल करेंगे तो हम हमेशा पॉजिटिव डिग्री यूज़ करेंगे, लेकिन यहाँ पे ये जो फास्टेस्ट यूज़ हुआ है ये तो सुपरलेटिव डिग्री है, इसलिए एरर पार्ट बी में ही होगा। यहाँ पे फास्टेस्ट को हम रिप्लेस कर देंगे फास्ट से, यहाँ पे फास्टेस्ट की जगह आना चाहिए फास्ट, तो सही सेंटेंस हो जाएगा he ran as fast as he could. Hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है good deeds are more everlasting. अब देखिए यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि यहाँ पे एरर पार्ट सी में हो जाएगा और यहाँ पे मोर नहीं आना चाहिए, मोर को हमें यहाँ से हटाना पड़ेगा।
वो इसलिए क्योंकि हमारा रूल बोलता है कि कुछ हमारे एडजेक्टिव्स हैं जैसे कि interior, exterior, ulterior, major, minor, empty, excellent, circular, extreme, chief, entire, complete, final, universal, eternal, everlasting, ideal, absolute, impossible, etcetera. तो ये कुछ हमारे एडजेक्टिव्स होते हैं। ये एडजेक्टिव कभी भी अपने साथ कंपैरेटिव डिग्री या फिर सुपरलेटिव डिग्री को यूज़ नहीं करते। मतलब मैंने अभी आपको एक लिस्ट बता दी पूरी एडजेक्टिव की, होप आप सभी ने उसे ध्यान से सुना होगा कि ये जो कुछ वर्ड्स थे जैसे कि मेजर या फिर फाइनल या फिर universal, chief, extreme, circular, entire, complete, तो ये जितने भी एडजेक्टिव हैं ये अपने आप में एक कंप्लीट सेंस दे रहे हैं, ये पहले से ही पूरे हैं, तो हमें वापस से इनके आगे कोई कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये अपने आप में ही बाय डिफ़ॉल्ट ये कंप्लीटनेस का सेंस दे रहे हैं, इसलिए इनके आगे हमें कभी भी कंपैरेटिव या सुपरलेटिव डिग्री नहीं लगानी होती है। इसीलिए एरर पार्ट सी में होगा क्योंकि यहाँ पे एवरलास्टिंग लिखा है, ये वही एडजेक्टिव है जो मैंने अभी आपको इन एग्जाम्पल्स में बताया, और ये जो एवरलास्टिंग है ये अपने आप में एक कंप्लीटनेस का सेंस दे रहा है, इसलिए हमें इसके आगे मोर या फिर ऐसे कोई एडजेक्टिव यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए एरर पार्ट सी में होगा, हमें यहाँ से मोर हटाना होगा और सही हमारा सेंटेंस हो जाएगा good deeds are everlasting. Hope आपको ये क्वेश्चन क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है my all friends have got selected. अब देखिए दो वर्ड्स को पकड़िए यहाँ पे, ऑल और बोथ। जब भी हमको किसी भी सेंटेंस में ऑल या फिर बोथ दिख जाएंगे और ऑल और बोथ के साथ कोई पजेसिव केस यूज हुआ होगा, जैसे कि माई, योर, आर, ये जो पजेसिव केसेस होते हैं अगर ऑल और बोथ के साथ यूज होते हैं तो ये हमेशा ऑल या बोथ के बाद में आते हैं, कभी भी पजेसिव केस ऑल या बोथ के पहले नहीं आएगा। लेकिन इस सेंटेंस में देखिए ऑल है, ऑल के पहले पजेसिव केस माई आया है, इसीलिए एरर पार्ट ए में होगा। सही होना चाहिए स्ट्रक्चर ऑल और फिर उसके बाद माई, क्योंकि ये जो ऑल है ये ये वर्ड है और माई जो है ये हमारा पजेसिव केस है, और रूल बोलता है कि पजेसिव केस हमेशा ऑल और बोथ के बाद में आएगा, कभी भी ऑल या बोथ के पहले पजेसिव केस नहीं आता। होप आपको यह क्वेश्चन क्लियर है कि क्या रूल लगाया हमने और कैसे एरर को डिटेक्ट करके इसे करेक्ट किया। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपके साथ कुछ क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। I hope आप सभी को ये सारे ही क्वेश्चन क्लियर होंगे कि इनमें क्या एरर है और कैसे उसको डिटेक्ट किया हमने, कौन सा रूल अप्लाई किया और करेक्शन कैसे होगा, ये चीज़ भी क्लियर होगी।
आई होप आप सभी को ये लेक्चर अच्छा लगा है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने मैक्सिमम फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ। और अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको जल्दी से जल्दी मिल जाया करेगी। कल फिर मिलेंगे एक नए एपिसोड के साथ, तब तक के लिए stay tuned with us. Thank you so much, wish you all the best.